हेलो एवरीवन, और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल My School पे। तो देखो यार, हम इस प्रॉब्लम में सॉल्व करने वाले हैं CBSE 10th क्लास का एक सैंपल पेपर में प्रॉब्लम आया था 2022 के। तो ये प्रॉब्लम एक्चुअली इस टाइप की प्रॉब्लम या सेम प्रॉब्लम हर साल आती है एग्जाम में, तो इसलिए आपके लिए बहुत ज़रूरी सवाल बन जाता है। सॉल्यूशन इसका ज़्यादा डिफिकल्ट है भी नहीं, तो आपके लिए स्कोरिंग भी हो जाएगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या है। Find the value of m so that the quadratic equation mx into 5x minus 6 plus 9 equals to 0 has two equal roots. अब ये वर्ड आपको हमेशा जब ऐसी चीज दी है तो ये आपके लिए बहुत जरूरी बन जाती है, क्योंकि इसमें ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दी है, पर ये जो आपको वैल्यू दी है टू equal roots, ये आपके लिए सबसे ज्यादा काम आने वाली है। तो देखिए मैं सॉल्यूशन बताता हूँ। तो सबसे पहले आप सॉल्यूशन जब करते हैं तो क्या करते हैं, गिवन पार्ट लिखते हैं, राइट। तो गिवन आपको है क्या, आपको सिर्फ यहाँ पे गिवन है ये इक्वेशन, तो आप पहले इक्वेशन लिखिए mx into five x minus six plus nine equals to zero. अभी ये आपको Quadratic Equation जैसी नहीं लग रही होगी जैसी आप आमतौर पर देखते हैं। तो आप क्या करिए, ब्रैकेट खोल दीजिए। ब्रैकेट खोलेंगे तो m x five x से मल्टीप्लाई होगा, यानी हो जाएगा फाइव एम एक्स स्क्वायर, और यही एम एक्स माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, minus six m x plus nine as it is रहेगा, plus nine and whole equals to zero. अब ये आपको लग रहा होगा Quadratic Equation जैसा, तो याद कीजिए जो आपका जनरल फॉर्म होती है Quadratic Equation की, वो क्या होती है, a x square plus b x plus c equals to zero, यही होती है। अब अगर आप दोनों इक्वेशन के वैल्यूज को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लिकेशन में ए है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लिकेशन में है फाइव एम। तो मैं यहाँ से कह सकता हूं कि ए की वैल्यू फाइव एम है, राइट। यहाँ पे x के साथ मल्टीप्लिकेशन में है b, यहाँ x के साथ मल्टीप्लिकेशन में है माइनस सिक्स एम, क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन इंक्लूड करना इसलिए जरूरी है क्योंकि यहाँ पे b पॉजिटिव है। तो यहाँ पे हम b की वैल्यू क्या लेंगे, माइनस सिक्स एम। तो b हमें यहाँ से मिल गया माइनस सिक्स एम, और जो हमारा c का वैल्यू है कांस्टेंट वो है यहाँ पे नाइन। तो आपके पास a b and c तीनों की वैल्यू आ गई। A हो गया फाइव एम, b हो गया minus six m and c हो गया नाइन। तो देखिए जब आपके पास a, b और c की वैल्यू आ गई तो आप क्या जानते हैं कि डिस्क्रिमिनेंट होता है किसी भी Quadratic Equation का, जो आपको ये बताता है कि उस इक्वेशन के रूट्स का नेचर क्या है, राइट। तो डिस्क्रिमिनेंट को आप कैसे लिखते हैं, d से। तो d अगर आपका पॉजिटिव होता है तो आपके पास टू डिस्टिंक्ट रूट होते हैं एंड ये दोनों की वैल्यू अलग होती है मतलब।
जब d आपका जीरो होता है तो आपके पास टू इक्वल roots होते हैं, राइट। एंड d का वैल्यू जब आपका नेगेटिव होता है तो टू इमेजिनरी roots होते हैं, ये आपको पता है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या मिला, जब सेकंड केस है कि जब d का वैल्यू जीरो है तो दो इक्वल roots हैं, एंड आपको Problem में ऑलरेडी गिवन था कि टू इक्वल roots हैं इस Quadratic Equation के। तो यहाँ से हमें दोनों को कंपेयर करने पे क्या मिला कि d का वैल्यू हमारा जीरो है। अब जब d का वैल्यू आपका जीरो के इक्वल है एंड d क्या होता है, d का formula b square minus four A C, ये आपका इक्वल हो जाएगा जीरो के। b, a और c इन तो तीनों का वैल्यू आपको पता है, तो इन तीनों का वैल्यू हम इस फॉर्मूला में पुट कर देते हैं और जीरो के इक्वल रख देते हैं। फिर तो देखिए जो b का वैल्यू था वो क्या था, माइनस सिक्स एम, इसका square minus four into a क्या था फाइव एम एंड c क्या था आपका नाइन, ये किसके इक्वल हो जाएगा जीरो के। अब देखिए माइनस सिक्स एम का होल स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, एम का square m square minus four into five twenty, twenty into nine one eighty and m as it is, ये किसके इक्वल हो जाएगा जीरो के। अब देखिए यहाँ पे जो इक्वेशन है thirty six m square minus one eighty m, ये जीरो के इक्वल है। तो यहाँ पे जो न्यूमेरिक वैल्यू है thirty six and one eighty, इन दोनों में से आप थर्टी सिक्स कॉमन ले सकते हैं। तो जब आप थर्टी सिक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा क्या, यहाँ पे बचेगा m square and thirty six into five होता है वन एट्टी, तो यहाँ बचेगा फाइव एम, ये इक्वल हो जाएगा आपका जीरो के। थर्टी सिक्स को आप राइट हैंड साइड भेज दीजिए तो zero divide by any number zero, तो आपके पास बचेगा यहाँ पे m square minus five m equals to zero. अब इन दोनों में से भी आप m कॉमन ले सकते हैं, राइट। तो m कॉमन ले लीजिए, तो अंदर क्या बचेगा, m स्क्वायर में से m कॉमन लेंगे तो m, और माइनस फाइव एम में से m कॉमन लेंगे तो माइनस फाइव। अब ये वैल्यू आपकी जीरो के इक्वल हो जाएगी। तो अब आप देखिए यहाँ से या तो m जीरो हो सकता है या m माइनस फाइव जीरो हो सकता है, राइट। तो यहाँ से आपको दो वैल्यू मिली, m इक्वल्स टू जीरो और m minus five equals to zero, जो आपको फर्दर क्या देगा, m का वैल्यू फाइव के इक्वल। अब देखिए जब आप m का वैल्यू जीरो पुट करें अगर इस इक्वेशन में यहाँ पे, तो ये वाला पूरा पार्ट आपका जीरो हो जाएगा, तो ये तो इक्वेशन Quadratic Equation रहेगी ही नहीं, तो इट मीन्स ये केस पॉसिबल ही नहीं है, तो ये इसको हम डिस्कार्ड कर देते हैं। और जब आप m का वैल्यू जो फाइव रखेंगे तो ये इक्वेशन बनेगा, तो इट मीन्स जो आपका सॉल्यूशन है इस Problem के लिए वो है m equals to five and m equals to five आपका आंसर हो जाएगा इस Problem का।
तो इस तरह की प्रॉब्लम में आपको कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या निकालना है ये देख लीजिए, इक्वेशन को आप खोल लीजिए, उसको कंपेयर कर लीजिए जो आपका जनरल फॉर्म है Quadratic Equation का, वहाँ से ए बी और सी वैल्यूज ले लीजिए। आप फिर ये देखिए प्रॉब्लम में दिया है कि किस टाइप के रूट्स हैं, वहाँ से आप डी का वैल्यू पुट कीजिए। अगर टू इक्वल रूट्स हैं तो डी इक्वल टू जीरो होगा, तो minus B, B square minus four A C equals to zero, B A and C का वैल्यू रखिए, सॉल्व कीजिए, वहाँ से आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। इस तरीके की प्रॉब्लम को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। एंड इस तरह की प्रॉब्लम हर साल आती ही है, तो इसलिए आपके लिए ये एक थोड़ा सा नंबर लाने वाला प्रॉब्लम बन जाता है। Okay guys, thank you.